हेलो बच्चो आज की यह मज़दार कहानी है एक महंती किसान की तो आईए सुनते हैं यह कहानी एक किसान था वा बहुत ही महनत से खेती करता था अपने बैलों के साथ खेत की जुताई करके अनाज पैदा करता था और घर चलाता था एक दिन वह खेत से घर आया तो उसकी बीबी बोली जी सुनते हो आज शहुकार आया था अपने पैसे वापस मांग रहा था बोला कि पैसे नहीं दोगे तो बैल को बेज के पैसे ले जाओंगा यह सुनकर किसान काफी चिंतित हुआ वह घुमते हुए खेतों की तरफ गया वहां से जंगल की तरफ गया सोचा कि अब पैसे कहां से लाएंगे तभी उसके दिमाथ में एक युक्ती सुचती है वह तुरंत कुलहाडी लेके आता है और एक सुखा हुआ पेड काट कर उसको बेज के पैसे जुटाने की कोशिस करता है तो वह घर सारी लकडिया काट कर सर पर लेके जो है उसको बेजने के लिए चल देता है और चलते चलते सोचता है कि लकडिया बेच कर साहुकार के पैसे चुका देगा अब वह लकडिया लेकर गाव में बेचने के लिए आता है पर सोचता है कि गाव में तो पैसे कम मिलेंगे तो क्यों ना चलके सहर में बेच दिया जाए ज्यादा पैसे मिलेंगे यही सब सोचते हुए वह सहर के तरफ लकडिया लेकर जाता है और सहर में लकडियों को अच्छे दाम पर बेशता है उससे बहुत सारा पैसा मिलता है वह पाउसा पैसा लेके साहुकार घर पाउसता है और बोलता है साहुकार जी यहलो अपना पैसा और अब दुबारा मेरे घर पे मत आना इस प्रकार किसान ने अपना सारा कर्ज चुका दिया प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, सेर डेली लाइब 3737